हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद है सब बहुत अच्छे से होंगे और अच्छे अच्छे कामों में बीजी होंगे तो फ्रेंड आज की वीडियो में हम बत करेंगे अनार के चूतिश वास्तु और और अशदिय महतु की बारे में फ्रेंड्स अनार को हिंदी में अनार कहते हैं और संस्कृत में दाणिम लोहित पुष्प इसका लेटिन नाम प्यूरि का ग्रेनेटम है अनार के व्रक्ष बहुत छोटे होते हैं इसकी पत्यां छोटी होती है और इसका तना कास्ट युक्त होता है इसकी फूल नारंगी और लालवर्ण के होते हैं अनार पार्सी दोगों में बहुत पवित्र माना जाता है पार्सी समुदाई की लोग बच्चों को बुरी आत्माओं से बचाने के लिए उन्हें पवित्र धागे पैनाते हैं उस समय अनार के दाने भी बच्चों पर फैंके जाते हैं चलिए हम बात करते हैं कि अनार के अंदर कौन-कौन से पोशक तद्वी पाये जाते हैं अनार के अंदर कैल्सियम, मेगनेशियम, फासफोरस, लोहा, सोडियम, विटामिन सी आधी प्रचूम मातरा में पाये जाते हैं चलिए मित्रो हम बात करते हैं अनार के औशुदिय मातर की बारे में बवासीर रूब में 50 ग्राम अनार दाना में 100 ग्राम गुड मिला कर चुरन ले खूनी बवासीर के अंदर अनार के फल के छिलकों का चूर्ण, एक चमच के मातरा में दिन में तीन बार लेने से लाब होता है बहुमत्र रूब में भी अनार बहुत लाब धायक है इसमें अनार खाएं, जी मिचलाने या फिर अधिक प्यास लगने पर अनार का रस पीना चाहिए जो काम की निवारण है तू अनार की पत्तों को गुड में बीस कर गोली बना कर चूजने से आराम होता है सौंदरी व्रद्धी है तू भी अनार का चिलका बहुत लाबदायक है इसके लिए अनार के चिलके का पेस्ट मुख पर वीस मिनिट के लिए लगाना चाहिए घाव भढ़ने के लिए अनार के छिलके बहुत उप्योगी होते हैं इसके लिए अनार के छिलकों को उबाल कर उस पानी से घाव को दोएं गंजापन दूर करने ये तू अनार बहुत लाबकारी है जहां पर भी सर में बाल कायब होते हो वहां अनार के पत्तों को पीस कर दिन में दो बार लेप करे यह बहुत चमतकारी है मदुमक्की, बर्रे, इत्यादी की काटने पर अनार के पत्ते पीस कर लेप कर दे इससे जहर उतर जाता है चलिए हम बात करते हैं अनार का वास्तु में महत वास्तु के द्रस्टी से फल देने वाला अनार का पौधा बहुत शुब होता है कि तो घर के आगने कौण और नर्यत्य कौण में यह पौधा नहीं लगाना चाहिए जो व्रक्ष केवल फूल देता हो फल न देता हो ऐसा अनार का व्रक्ष वास्तु के अनुसार अशुप कह गया है किन्तों जिसमें फल लगते हो वह पौधा शुब होता है अनार का जोतिशे महत्व की बात करें तो अनार के तीन व्रक्षों को लगाने मलब यक्ति सोयग्य करवाने के बरापर पुन्य प्राप्त करता है तो मित्रों आज की जानकरी आपको पसंद आई होगी अगर आपको जानकरी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए